तो चलिए शुरू करते हैं आज हम सब लोग क्लाश 12 की मैथ में एक नया चैप्टर शुरुआत करने वाले हैं खंडशा समा कलम निनी इंटिग्रेशन बाइपार्ट पहला वीडियो है इसका अमारी एक्सरसाइज 14 का और जो न्यू बुक है नई वाली बुक उसमें एक्सरस साइज काम बता रहा है थी कोई बात नहीं है घंडशा समा कलन में होता क्या है दो फलनों के गुड़नफल का समा कलन होता है दो फलन कौन-कौन से एक fx है और एक gx है कह सकते हैं एक cos x है दूसरा log x है cos x का हमको समा कलन पता है log x का समा कलन नहीं पता है तो याद रखे जिस जिसका समाकलण नहीं पता होता है उसको फर्स्ट नाम देते ही, एक और जिसका समाकलण पता होता हिस उसको हम सेकेंड नाम देते हैं, ठीक है, तो याद रखें, दो चीजे होती हैं, समाकलन निकालते हैं, हर एक टर्म का, हर एक फॉंक्शन का हम समाकलन नहीं कर सकते हैं, लेकिन हर एक फॉंक्शन का हम आउगलन कर सकते हैं, ठीक है ना? तो fx है, gx है, इन दोनों में से जिसका हम को समाकलन नहीं पता है, पता ही नहीं, आउपलन तो भैस से सबका पता होता है, उसको हम नाम देते हैं, first यह क्या है? अग्यात है, इसका समाकलन क्या है? अग्यात है, लेकिन इसका समाकलन हमें इसका समाकलन हमें अग्यात है, इसका समाकलन हमें ग्यात है, तो हम क्या करेंगे? इसको नाम देंगे हम first और इसको नाम देंगे हम second ठीक है जिसका समा कलंड में पता होता है हम उसको सेकेंड नाम देते जिसका नहीं पता होता उसको फर्स्ट पारमूला लगाएंगे फर्स्ट एंटू सेकेंड का समा कलान और की शेकेंड नाम कुसको माने हैं एफ्स मानेस वर्स्ट का आउपन are 15 फर्स्ट फंक्सन अमारा क्या था जीएग्स इंटू सेकेंड का समा करने, सेकेंड हमारा क्या था एफेक्स, और फिर पूरा ब्रेकेट लगा करके, पूरे का समा करने, ठीक यह फार्मूला बन गया, फरस्ट इंटू सेकेंड का समा करने, माइनेस, फरस्ट काउ करने, इंटू सेकेंड का समा करने, और इंटू पूरे का स ठीक है अगर इसको समझना तो एक नाम दिया गया ट्रिक के द्वारा आई लेट का मतलब इनवर्स टेग्णोमेट्रिक फंक्शन और यहां पर टी क्या है तेग्णोमेट्रिक फंक्शन और एक्सपोनेंसियल फंस है ठीक इनवर्स वाले मतलब साइन इनवर्स एक्स कोस इनवर्स एक्स टैन इनवर्स एक्स ऐसे ही डॉट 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 लोगरिद्म मतलब लॉग एक्स बेस में तो यह होता ही होता है आगे ऐसे चले जाएं अलजेब्रिक फंक्शन मतलब जैसे हो गया एक्स की पावर एनवर्स एक्स की पावर थ्री वाले एक्स की पावर रॉट एक्स हो गया तो यह होते हैं अलजेब्रिक फंक्शन एक्स वरेबल वाले और इसमें प्लस वाले भी आ सकते हैं जग्नोमेट्रिफ फंक्शन हमको पता ही है साइन एक्स होते ही पॉस एक्स होते है टैन एक्स होता है सिक एक्स होता है एक्सपोनेंसियल फंक्शन यानि एकी पावर में एक्स एकी पावर में एक्स एकी पावर में फोर एक्स एकी पावर में रूट एक्स ऐसे हो सकते हैं ठिक तो यह होते हैं इसमें क्या करना है जो भी उपर है आ रहा है उसको हमेशा हम फास्ट नाप देंगे और नीचे वाले को second तो यह ऐसे अगर हम उपर से नीचे आ रहे हैं तो उपर वाला रहेगा first और नीचे वाला क्या रहेगा second मानना है जो नीचे वाले हैं उसको हमेशा second मानना है अब जैसे inverse वालों का हमका समकलन कहां पता है इनवर्स वालों का नहीं पता लेकिन इसके साथ में जो आया है उसका हम मान सकते हैं second और इनवर्स वालों को हम मानेंगे first क्योंकि इसका हमें समकलन नहीं पता है ठीक है अब जैसे एक्जामपल के लिए हम पहला question लिए exercise 14.1 का पहला question क्या है integrate करना x into cos x dx अब देखो इसमें दो function है पहला तो x का है और दूसरा cos x का है यह पहला algebraic function और दूसरा trigonometric function अब इसमें मानना किसको है तो एक चीज याद रखे इसको हमेशा हम क्या करते हैं first मानते हैं ताकि इसका derivative हो सके देखिए फरस्ट था इस सेकेंड था फरस्ट था इस सेकेंड था ऐसा किस लिए यहां पर फरस्ट इसको मानेगे इसका derivative लेंगी क्योंकि समाकलन में power इसकी जुडएंगी लेकिन उकलन में power घटेंगी तो इसको हटाया जा सकता है और बढ़ेंगी तो समाकलन के स्ट्रिप बढ़ जाएगा समझ जाएंगी बस थोड़ा सा समझ देखिए तो इसमें करना क्या है कि इसको हम first मानेंगी इसको हम second मानेंगी आईलेट का term ही यूच कर लिए उपर जो होता उसको first नीचे वाला second उपर algebraic है तो first नीचे technometric है तो second आप दोनों को उल्टा भी कर देंगे तब भी आएगा answer ऐसी बाद में कि नहीं आए तो फार्मूला लगाएंगी कि यहीं होता है first into second का समाकलन माइनेस फर्स्ट का आउकलन इंटू second का समाकलन और यह हो गया पूरे का समाकलन करेंगे तो एक्स का integration होता है sin x minus d dx of x कितना होता है 1 लिखो चाहें ना लिखो चली लिखेंगे देते हैं 1 into इसका integration क्या होता है cos x ka sin x bx, अब आगी हाल करेंगी इसका, x sin x minus, sin x ka 1 से multiply, sin x हो जाएगा, sin x ka derivative minus ka cos x, और plus ka c, solve करेंगी, तो यह minus minus plus, x sin x plus cos x, plus c हो जाएगा, इसका answer, ठीक है, ऐसे करने हैं इसको, चलिए अब हम next question देखते हैं, question number second है, x की power n into log x d , अब इसमें क्या करना है किसको first मानना है, किसको second तो log x को हम first माननेंगे क्योंकि इसका, samah c column पता ही नहीं है, और x की power n को क्या माननेंगे ? second मानने, क्योंकि इसका, samah c how dal हम निकाल सकते हैं, फर्मूला लगा करके, लगाएंगे, ऐही फिर्मूला first into second ka का समा कलन मैनिस फस्ट का हो कलन इंटु सेकंड का समा कलन इंटु सेकंड का समा कलन मैनिस फस्ट का हो कलन इंटु सेकंड का समा कलन इंटु पूरे का समा कलन चली लॉग एक्स इन्टु एक्स की पावर न का समाकर एक्स की पावर एन प्लस वन बटे एन प्लस वन माइनस डेरिवेटिम लेंगे लॉग एक्स का वन बाई एक्स एन्टु यह क्या हो जाएगा एक्स की पावर एन प्लस वन यहां 100 से 1 cancel हो जाएगा नर्या भाई यहां परावर वन है भाग गाते घटती है तो माइनिस 1 हो जाएगा उपर चातर ऍए और यहां से करेंगे कितना जाएगा इसको आगे करें रहें एक्स की पावर एंड लिट ईन्टव लॉग एक्स और में का अबश को माइनस यहां से क्या बचा क्यों एक्स की पावर एन का इंटीग्रेशन क्या होता है एक्स की पावर एन प्लस वन अपान एन प्लस वन प्लस सी आप कामन भी ले सकते हैं एक्स की पावर एन प्लस वन अपान एन प्लस वन को बचा क्या यहां पर लॉग एक्स और यहां पर यहांँ वनं तो ही है यही कि बन जायगा इसका इंस्ऩर मनें तो हम Ama अभी साउली इसको हम सेकन्ड मानेंगे और ईस वाले को फरस्ट क्या हों जाएगा फस्ट इंटू सेकंड का समा कलन माइनस फस्ट का हो कलन्ण इंटू सेकंड का समा कलन्ण पॉर्य का समाह करेंगे एक्स कॉस एक्स का क्या होता है साइन ए एक्स अपान ए दो से गुड़ा हो रहा है तो दो से भाग इसका तो वन ही हो जाएगा और इसका साइन टू एक्स अपान टू को हम आगे की चलो यहीं पर हाल करेंगे यहां से बाहर आ जाएगा साइन का क्या होता है माइनेस का कॉस तो माइनेस माइनस प्लस इसका कॉस्ट टू एक्स अपान टू और एक टू पहले सही था तो टू टू जा फूर प्लस सी यह बन जाएगा इसका एंसर ठीक है फॉर नमबर क्या कह रहा है कुश्चिन नमबर फूर कह रहा है एक्स कॉस्ट क्यूब एक्स इसमें क्या करना है क्यूब एक्स का समा करना रहा है क्यूब एक्स का ऐसा करीए फार्मूला लगा देगे जिए जाता से है क्या होता है एक्स का होता है यह किसके कुल होता है यह धर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा और फौर बटे में आ जाएगा चेक है बस बटे का फौर आगे करतेंगी और एक्स से अंदर गुड़ा एक्स कॉस फिरी एक्स प्लस फिरी एक्स कॉस एक्स अब चाहें तो इससे अलग अलग भी कर सकते हैं इसमें क्या करेंगी इस वाले टर्म को first मानेंगे और इसको second, x को first और इसको second करेंगे जब इसको solve करेंगे तो one by fourth रहेगा ही रहेगा यहां से first into second का समा कलंग, cos चली minus first का ओ कलंग, into second का समा कलंग, और into पूरे का समा कलंग, ठेक, अब यहां थिरी तो constant, थिरी बाहर लिख दीजी, यह बड़ा वाला बरेकड लगा दीगे, plus मथा, थिरी बाहर कर दियो, we have our first into second, first into second का समा कलंग, minus first का ओ कलंग, into second का समा कलंग, minus, point two पूरे का समा कलंग, अब स्वालू करेंगे और बेकड बड़ा वाला लगा देंगे यह, यहां से, one by four, x, cos three x का क्या होता है, sin three x upon three, minus, यहां से देखिए, x का derivative one, लिखो चाहे ना, लिखो, इसका क्या होगा, integration sign three x upon three हो जाएगा, cos का साइन होता है, फिर plus, यहां पर क्या था, three, bracket, x, x, cos का क्या होता है, समा कलंग, sin x हो गया यह, complete, minus का चिन, ठेक, minus का अंदर तीन से गुड़ा हो जाएगा, ठेक, और यह क्या हो जाएगा, भाई, तीन से गुड़ा, यहां पर होगा, तीन से गुड़ा, यहां पर भी हमने कर दिया, और अभी भी बाहर है, x का x के respect में one होता है, one कर दिया गया, और यह क्या होता है, cos x का sin x समा कलंग, और बड़ा ब्रेकर लगया दिया, one by four, यहां से क्या है, x sin 3x upon 3, minus का, यह कितना हो जाएगा, sin x का minus cos 6, sin का minus cos, तो minus minus plus, minus, और sin का minus plus, sin x का cos x upon a, यहनि तीन से, फिर से भाग, तीन पहले से था, तीन तरह की, नौ, और plus का, यहां पर कितना हो जाएगा, 3x sin x, और यहां sin x का minus cos x, तो यह चिन भी क्या हो जाएगा, plus, 3 cos x, plus का c, यह बन जाएगा, इसका answer, ठीक है, पाइंसर आ रहा है, question number 4 में, 1 by 4, अच्छा, इसको total solve कर दिया है, नौ, 4 से मतलब अंदर, multiply कर दिया गया, 4 से इस वाले को, अलग कर दिया गया, multiply, 4 से इस वाले को, बस यही किया गया है, ठीक, यहां से थिरी कामन ले करके, चार से डिवाइड, बस answer हो जाए गई है, चलिए अब आगे, कि questions को solve करते हैं, पाच्वा question है, x, sin square x, dx, इसका हमको करना है, समा करना कुछ नहीं, सबसे पहले, sin square x को हम, formula में change करेंगी, sin square x का formula क्या होता है, पता है, 1 minus cos 2x, cos 2 theta का formula लगा, upon 2 को हम, आगे किये दे रहे हैं, और into में dx, अंदर multiply कराएंगी, तो 1 by 2, अब की बार अलग-अलग, x का multiply 1 से, x dx, फिर minus का, 1 by 2x का multiply, cos के साथ, तो 1 by 2 आगे, x का multiply cos के साथ, cos 2x, dx, ठीक, x cos 2x, dx का भी हमने तो किया था, x cos 2x, dx, question number third, इसका answer कितना आया था, question number third में, हमने अभी किया था, कि x cos 2x, dx, कितना आया था, x साइन 2x अपान 2, plus cos 2x अपान 4, तो direct किये दे रहे हैं, अच्छा चली, देख लेते हैं, 1 by 2, x का क्या होता है, x square by 2, minus 1 by 2, यह first है, यह हमारा second है, algebraic function, यह technometric function, first into second का समा कलम, sin 2x अपान 2, minus first का आउ कलम, first का आउ कलम कितना होगा, one into second का समा कलम, cos 2x का समा कलम, sin 2x अपान 2, के लाइन हमने डारेक्ट कर दे, और into पूरे का समा कल, break it, solve करेंगे तो उपर, x square by 4 नीचे, minus 1 by 2, यहां से, x sin 2x अपान 2, और फिर यहां से, minus sin कहते होता है, minus cos, minus minus plus, cos 2x, अपान, दो से गुड़ा हो रहा है, तो दो से एक और भाग, पहले सही था, तो दो दूनी 4, यह बन जाएगा answer, ठीक है ने आप, चलिए, next question sits देखते हैं, इसमें क्या करेंगे, एक बार 2 से गुड़ा, 2 से भाग करते हैं, सबसे पहले, 2 से भाग, 2 से गुड़ा, 2 से गुड़ा यहां पर कराएं, 2 से भाग कराएं, तो 2 sin 2x into cos 2x, यह 2 sin theta into cos theta, sin 2 theta, और 2 पहले सही था, तो दो दूनी 4, यह बनेगा, अब क्या करेंगे, यहां से, यह हो जाएगा, हमारा first, यह हो जाएगा second, फार्मूला लगाएंगे, क्या होता है, first into second का समा कलंग, minus का cos, 4x upon 4, minus, first का आउ कलंग, कितना होगा, x का आउ कलंग 1 into second का समा कलंग, minus का, minus का आता है, cos minus minus plus, cos 4x upon 4 dx, यह हो जाएगा, 1 by 2, यह भी, वह भी किसका, minus का, minus, x cos 4x upon 4, और फिर, plus cos का क्या होता है, समा कलंग, sin, a x upon a, और एक चार पहले से था, तो 4 जो 16, plus c हो जाएगा, का इसका एंसर, ठीपि, नेक्स्ट कोस्चन देखते हैं, इस वाले पूरे को हम, bracket लगा देंगी, अब क्योंकि इसका समा कलंग हमें पता है, इस यह तेरिनोमेट्रिक फूंक्शन, second और यह एलजबिक है, first, लगा दीजी, पार्मूडा है, क्या हो जाएगा, first, into second का समा कलंग, sec x into 10x का समा कलंग क्या होता है, sec x, minus first का होता है, first का यह निक और second का समा कलंग, sec x, dx, x sec x, minus sec x का समा कलंग क्या होता है, sec log, bracket में, tan x plus sec x, और plus का c, यह बन जाएगा, question number 8 देखते हैं, question number 8, x upon 1 plus 4 x, integrate करना है, x upon 1 plus 4, pause 4 x, dx, cos 4 x का फार्मूलर, 2 cos square, 2 x minus 1, आई 4 को हम क्या लेख सकते हैं, cos 2 into 2 x, cos 2 theta, 2 cos square theta minus 1, यह cancel out, बटे का दो बाहर कर देंगे, x बटे का cause क्या होता है, sec square 2 x dx, अब यह first और यह second, हार्मूला लगा दीजी, first, break it, into second का समाखना, sec square x का समाखना, अब दो से गुड़ा था था दो से भाग, minus, first का ओ कलोंड 1, second का समाखना, 10, ठीक है, अभाल कर लेते हैं, पूरा ब्रेकेट, 1 by 2, ब्रेकेट, यहां सा, x tan 2x, upon 2, minus का, tan x का क्या होता है, log sec x, समाखना करना न, 1 by 2 हमादी कर देंगे, log sec 2x, 2 से फिर से गुड़ा औरा, 2 से भाग, यानि कि 2 दुनी, 4, और प्रलस का c, answer, minus 10 हटाना है, तो log cos x भी कर सकते हैं, log cos x माइनस का होता है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है, यह बन गया, इसका answer, चलिए अब हम नेक्स्ट कोशिन देखते हैं, कोशिन नमर 9 है, log son x into 6 square x, dx करना क्या है, log वाले को हम first मानते हैं, I late के हिसाफ से, ठीक है, और यह सेकेंड, फार्मूला लगाएंगे, क्या होता है, first, चलिए पूरा देख लेट, एक बार, एंटू सेकेंड का समा करूं, माइनस, d dx, और first, 0.2 सेकेंड का समा कलंद, और ब्रेकेट लगा करके, पूरे का समा कलंद, अल करेंगे, तो यह वन जाएगर, log sin x, 6 square x का समा कलंद, 10 x, minus, यहां पर, d dx log x का क्या होता है, फेले log x का लगाएंगे, फिर sin x का लगाएंगे, log x का, 1 y x, into sin x का क्या होता है, cos x, into, 6 square x का क्या होता है, tan x, और tan x is equals to क्या होता है, sin by take cos, x का क्या होता है, x होता है, और आगे हमारा tan x, पर इंटू में log sin x, यह बन जाएगा है इसका answer, let's see कर देज़ेंगे, question number 10, x tan inverse x, अब, आयो, जो हमारा, i late था, उसमें, सबसे पर, x का तो समा कलान हमको पता है, तो इसको second माल लेते हैं, इसका नहीं कर सकते, तो first, यहाँ पर बताया दे रहा है, ठेक है, question number 10, यहाँ पर बताया दे रहा है, तो first, into second का समा कलंद, minus first का ओ कलंद, ddx of, tan inverse x, into second का समा कलंद, पूरे का समा कलंद, tan inverse x, x का एक्स के रिस्पेक्ट में, कितना होता है, 1, आ, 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 समा कलंद करना, x square by 2, minus, इसका, tan inverse x का डेरिवेट तो, 1 by 1 plus x square, और into x का क्या होता है, x square by 2, dx, अल करेंगे, यह हो जाएगा, x square, tan inverse x, by 2, minus, यहां से बटे का दो बाहर ले लेंगे, integration, ओपर है, x square, और नीचे क्या है, 1 plus x square, एक बार 1 जोड़ेंगे, एक बार 1 घटाएंगे, ठीक है, 1 जोड़ेंगे, और 1 को घटाएंगे, तो plus वाला x square, इसके साथ, एक बार हर को, इसके साथ भीज़ेंगे, एक बार हर को, minus 1 के साथ भेज़ेंगे, तो देखे, क्या मिलेगा, अब एक बार हर को, हम भेज़ेंगे, minus 1 के साथ, ठीक, यह total cancel out, बचा क्या 1, और 1 का, integration हो जाएगा, x square, tan inverse x by 2, minus 1 by 2, यह x का, derivative, integration 1, ओ, x1 का, integration x minus, और यह किसका होता है, tan inverse x, और प्लस का c, यह बन जाएगा answer, आप चाहें, तो इसको अंदर, multiply कराएगे, और फिर यहाँ से, tan inverse x, और इस वाले, tan inverse को, common भी ले सकते हैं, ठीक है, यह हो जाएगा, इसका final answer, x, tan inverse x का, ठीक है, ठीक, यहाँ से, बटे का, दो के वल, कामन लिए अगे, बाकि सब वही है, answer, question number 11, 11 में, सबसे पहले हम, x is equals to, root तो लगा नहीं, अगर root नहीं लगा, एक्स की वैल्यू टाइन ठीटा रखें, याद रखें, x की वैल्यू टाइन ठीटा रखें, तो क्या हो जाएगा, कॉस्क इन्वर्स, वन माइनस, टाइन स्क्वाइड ठीटा, अपान वन प्लस टाइन स्क्वाइड ठीटा, ठीक, अभी अच्छी है, यहाँ पर अभी डेरिवेटिव लेना है, x का x के रिस्पेक्ट में, x का x के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव लन और टैन का होता है, टैन एक्स का होता है, टैन ठीटा का होता है, वन बाई वन प्लस, अच्छा टैन ठीटा का करना है, टैन एंवर्स करना है, टैन ठीटा का होता है, देरिवेटिव सेक स्कॉय ठीटा और इंटू ठीटा का होता है डी ठीटा बाई डी एक्स को यहां से हटा करके यहां पर ले आएंगे तो हमको डी एक्स की वैलू मिलके हैं सेक स्कॉय ठीटा डी ठीटा डी ठीटा डी एक्स की वैलू अब यह बाहर कर दिया यहां से ठीटा और यहां से स्क्वाइर ठीटा डीटा अरे भहिया एक्स अगर यह एक्स का होता तो एक्स सक्वाइर एक्स डी-क्स अभी हमने किया आप करेंगे यह यह फंक्शन है परस्ट इसको मानेंगे स्ठे़ थीक का फार्मूला का स्टू ठीटा रखेंगे शुरस्ट थीटा बजएका टू बाहर फास्त इन्टु सेकन्ड कमकरों अमाइनस फर्स्ट के ज़से कमकरों रंतु पूरे का समवह करों ठीक्शार के टाय है खे टाके रिपेट की बार की बाहते है तो ये टू ठीटा ये सेक्स पर ठीटा का समार करने टीटा होता है ये वन हो जाएगा इंटिग्रेशन डिफ्रेंट इस और ये तायन ठीटा होगा और यहां से टीटा टैंठीटा ब्रेकट टू ठीटा टैन ठीटा माइनस टैन ठीटा का क्या होता है लॉग सेक ठीटा प्लस का सी डाल देंगे ठीटा कमान देखिए यहां से कितना है ठीटा कमान निकालेंगे टैन इन्वर्स एक्स और टैन ठीटा की वैल्यू क्या है एक्स एक्स अगे कर दिया गया है और यह टो तो माइनस लोग सेक्ठ शीटा यहां चाहें तो यहां से रूट में पावर रूट का मतलब पावर वर्म बाइटू और लॉग में जब पावर आती है तो वह आ गया जाता है तो वह एंसर बन जाएगा वाज से खिल्ट है एंसर एक लाइन बढ़ा दिया गया है तो जो एंसर है वही ले आते हैं दो से अंदर बुड़ा दो एक्स टाइन इन्वर्स एक्स यहां पर देखो रूट का मतलब पावर एक बटा दो और लॉग में पावर एक बटा दो है तो आगे आ जाते हैं अरे भाई लॉग एंड की एंड का फार्मूला क्यों था एन आगे आजाता है एंड लॉग एम हो जाता है तो पावर कितनी वन बाइटू वह आ गया जाएगी और 2 से अंदर मल्टिप्लाई भी हो रहा है तो लॉग और यहां से रूट हट गया बॉन प्लस एक्स स्वार अब यहां से टूव से टू क एक क्योट इंडिम्रेश T dublight 232 सेख 됩니다 कि और मुलार लगते हैं फॉस्ट एंटускो सेखेंड का समाह को एक्स की पावर फूर पर हो जाएगा माइनस का आ लन पस्ट का आउकलन टैनिंग एक्स का आउकलन एंटु सेकेंड का समाह करने एक्स की पाउर फॉर आपान फॉर हमने आगे कर दिया ठीक तो अब करेंगे क्या यहां से मानेंगे है यह हो जाएगा हमारा एक्स की पाउर फॉर टैन इंवर्स एक्स अपान फॉर माइनस वन बाई फॉर ओपर हम इसको लेख सकते हैं अच्छा एक चीज और है हाँ ठीक अंस में पावर ज्यादा है तो हमेशा हम लगाते हैं सेस्फल पर में याद रखियो अंस में पावर है चारा और हर में पावर है दो तो हमेशा स पर में लगाते हैं एक्सस्क्वायर से गुड़ा एक्सस्क्वायर एक्सस्क्वायर से गुड़ा एक्स कि पाउर कितना हो जाएगा और हो जाएगा एकस स्क्वार का वन से मल्टिप्लाई एकस स्क्वार फिर क्या हो जाएगा यह कैंसल आउट क्या बचा माइनस का एकस स्क्वार यहां माइनस का है तो यानि माइनस वन से मल्टिप्लाई तो हो जाएगा माइनस का एकस स्क्वार यह माइनस का वन यह माइनस था प्लस यह माइ एक्स स्क्वाइर माइनेस वन प्लस ठीक है ना सास सही एक बटा दो सास सही ठीक एक्स स्क्वाइर माइनेस वन पर एक कबटे में यह बन जाएगा याद रखे कभी भी अगर अंस में पावर ज्यादा हर में कम तो सेस्फल पर में लगएगा ठीक यह वाला रूल अपना ही है सास सही एक बटा दो यह आगे आ जाता है ठीक और फिर एक बटा एक्स स्वार प्लस वन अब सॉल्व करेंगे इसे हर तरीके के सवाल आएंगे याद रखी एक्स स्वायर का क्या होता है एक्स क्यूप अपान थ्री इंटिग्रेशन करना है ना ठीक है और यह माइनस का एक्स हो जाएगा और यह क्या होता है टाइन इंवर्स एक्स साइन रूट एक्स का इंटिग्रेशन करना है तो सबसे पहले हम यहां से करेंगे क्या रूट एक्स को टी मानी अब इसका करेंगे डिफुर्ट इयसे क्या हूता है और टी का एक्स के रिस्पेक्ट में डी डी एक्स आफ़ 10 को करेंगी क्या इसको ऊधर ले रोट एक्सको क्या माना गया है कि इन पर यह हम यहां पर है कर रहा है यहां पर हइं क्यों के-टना हो जाएगा साइन रोट एक्स को टी माना गया है इंटू डी एक्स के वेले किती नहीं टू टी डी टी टू आगे टी डी टी अब हम यह तो जानते हैं कि यह तेग्नोमेट्रिक फंक्शन है सेकेंड एलजेब्रिक फंक्शन है फस्ट माना जाएगा आईलेट के हिसाब से फार्मूला लग काते हैं फरस्ट एंटू सेकेंड का समा कलन माइनस फरस्ट का उकलन अच्छा टी है इंटू सेकेंड का समा कलन और इंटू पूरे का समा कलन चेकें एक टू अच्छी साइंटी का माइनस कॉस्टी ति माइनस टी का टी के रिस्पेक्ट में आउकलन वन साइंटी का समा कलन माइनस कॉस्टी माइनस चेन हागे दे दिया डीटी एक बार और कर देदे हैं तू का अंदर मल्टिप्लाई माइनस का टू टी कॉस्टी प्लस माइनस का से की वेल्यू से एंदु कॉस्स टी की वेल्यू रूुट एक्स या या आई-लेट में इस वाले शसे कभी वी उफैकश इनको हमेशी सेकेंड़ नाम दोए क्योंकि यह सबसे आसान होते हैं न कर सबकर और यह फ़र्स्ट फर्मूला लगाएंगे कि फर्सट्स हो एंद सेकन्ड का समस्वा करनी हर यद्व play माइनस हस्ट ने इस सेकन्ड का समन करनने के और अल्म करन 용 एक्सक्यूब एंटू एक्सक्यूब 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 आगी रागे अभी यह बच रहा है इसको फिर से फिर्स्ट नाम देंगे और इसको नाम देंगे फिर से साल्व परेंगे यह क्या हो जाएगा हमारा X-cube A की कावर MX upon M minus 3YM integration करेंगे फिर से कितना हो जाएगा फिर्स्ट एंटू सेकंड का समाह करें माइनस फर्स्ट का आउ कलंग एक्स स्वार का टू एक्स होता है टू आगे कर दिया गया एंटू सेकेंड का समा कलंग एक पार एम एक्स अपान एंड एक्स अपान एम धी अम आगे किये दे रहे है अब एम यहां पर है एम यहां पर है बाहर निकाल लेंगे इसको एक्स क्यू एक्स की तोर एम एक्स अपान एम माइनस थ्री वाई एम एम यहां एम यहां यहां लेकर के आगे निकालेंगे MmSquare हो जाएगा अंदर क्या बचा एक स्क्वायर एकी पावर मेख्स-क टू और एफ और और कर देंगे क्या हो जाएगा यह हो जाएगा हमारा सेकन्द और यह हो गा हमारा first ठेख है ते first into second का समा कलम माइनस फर्स्ट का उकलन एक्स का उकलन वन सेकेंड का समा कलन इंटू पूरे का समा कलन अब जो बचेगा वही आंसर इसको एरेज करके यहां पर कर दो साइन टी कामान रूट एक्स माइनस टू टी कामान रूट एक्स कॉस्ट टी कामान रूट एक्स प्लस सी यहां से सॉल्व करेंगी कि यह कितना आ जाएगा एक्स क्यूब एक्स की पावर एक्स अपान एम माइनस थ्री अपान m square bracket x square e की पावर mx minus 2 minus 2 x e की पावर mx upon m यह minus minus plus 2 m बाटे का बाहर अब e की पावर mx का integration फिर से भाई m बाटे का बाहर होगा है यह minus minus 2 के बाटे में m हो जाए वन का इससे गुड़ा e की पावर mx ही रहेगा e की पावर mx integration क्या होता है e की पावर mx upon m plus c bracket लगा दीजी अब इसको total solve कर लेजी हो जाए गए यह answer x q e की पावर mx upon m minus 3y m square का गुड़ा है इससे कराएंगे 3x square e की पावर mx upon m square minus यह minus minus plus 3 2 6 e की पावर mx upon m का m square से m cube यह plus minus का गुड़ा minus 2 3 6 m square m गुड़ा m m square और m square का गुड़ा m की पावर 4 और फिर इंटू में e की पावर mx और plus c यह बन जाएगा इसका answer यहां पावर m की बढ़ रही है x की पावर गहट रही है ठीक है यही है आप चाहो तो आप यहां से e की पावर mx सब में एक आमन ले लो ठीक यह answer हो जाएगा चलिए next question है x cube e की पावर x square x cube को क्या लिख सकते हैं x into x square e की पावर x square dx अब assume करेंगे x square को t equal और इसका differentiation करेंगे x square का क्या होगा 2x और t का dt by dx कामन लेंगे x dx dt by 2 x dx की value बटे का 2 dt ए की power में x square को क्या माना गया t into इस वाले x square की जैगे पर भी हम क्या रख देंगे t अब integration कर देंगे यह हमारा हो जाएगा फर्स्ट और यह हो जाएगा सेकंड अमेसा वन बाइटू परस्ट न्टो इन्टो न्टो सेकंड का समा कला इकि पावर ट का इकि पावर ट म्यनस फस्ट का औक लंड ट का ट करेंदे के रिसमें और प्लस का C, E की पावर T कामन ले लेंगे, तो 1 बाइ 2 E की पावर T का मान क्या है, X स्क्वाइर, और ब्रेकेड में क्या बचा, T-1, T मतलब X स्क्वाइर माइनस 1, प्लस C हो जाएगा, रसर, नेक्स्ट कोश्चन, X टैन स्क्वाइर, X को हम तोड़ेंगे, उपसे बार है, किसमें तोड़ेंगे, 6 स्क्वाइर, X माइनस 1, कितना हो जाएगा, X स्क्वाइर, X माइनस का X, X, D X, अब इन दोनों में, यह तो हम सेकेंड मानेंगे, और यह फस्ट, इसका वैसे हमने करवा दिया था, पिछे, तो क्या हो जाएगा, फस्ट, एन्टु सेकेंड स्क्वाइर, X का इंटिग्रेशन, सेकेंड का समाकलन, सेकेंड स्क्वाइर, X का टैन एक्स, माइनस, फस्ट का उकलन होन, सेकेंड का समाकलन ने टैने, अन्हा सेकेंड स्क्वार, और इन्टो पूरे का समपैंगे, और इस X का क्या हो जाएगा, एकस स्क्वार भाई, हल करेंगे तो, X अन एकस टैन एकस, और टैन एकस का होता है, लॉफ सेक एकस, और माइनस का X square by 2, अच्छाए इस्वाले माइनस का कोई मतलब नहीं से, यह अलग है, यह अलग है, अगला है सत्रा नमबर, x cost inverse x, इसको हम यहाँ पर नौड किया दे रहे, वहां से हटाए दे रहे, पोशियन नमर 17 यहाँ पर देखे, इन्वर्स वाला हमेशा फर्स्ट माना जाएगा और यह हो जाएगा हमारा सेकेंड ठीक साल्व करेंगे तो फर्स्ट सब्सक्राइब साल्वर्स कि आप क्या करेंगे यहां से मानेंगे मानेंगे फिर इसको तो सॉलू कर लेंगे 1-2 के हिसाफ से ठीक है तो आगे इसमें फार्मूला लगाते हैं यह एक स्क्वार बाइटू हो जाएगा कॉस इन्वर्स एकस प्लस का बटे का दो यहां से आगे ऊपर है एकस स्क्वार और नीचे रोड में 1-1-2 अब देखे रोड एकस स्क्वार माइनस का रहा है यह एकस की वैलू हम क्या मानेंगे साइन टी मानेंगे डिफ्रेंटियेशन करेंगे एकस का वन साइन टी का कॉस्टी और यह हो जाएगा डिटी बाइडी एकस डिएकस का इधर माल्टिप्लाइग ठीक क्या जाएगा एकस स्क्वार बाइटू कोस इनवर्स एकस यह तो होई गया इसमों बाइटू एकस इसक्वार यहनि साइन स्कॉर्टी अपान रूड का वन मैनस साइन स्क्वार टी एन्टु डी-एकस की वैलू क्या आई ही कोस्ट टी डटी वन मैनेस सान्सि स्कु आरटी होता है रू Newton के बहर हड जायाएगा ये कैंसिल फो जाएगा अब साइनस्कु आरटी का है इंकिरेशन करेंगी सार्ण स्कु आर्टी का होता ग्या है नहीं तता है तो वन क्लस कास वन मानस्स कूस टूटी है अंटू होता है integration करना है, 1-cos2t, अब आंट 2 को हम बाहर किये दे रहे हैं, तो 2, 2 जा 4, यह dt, अल करेंगे, अब x square का, by 2, cos inverse x, plus 1 by 4, bracket x का, t के respect में, t हो जाएगा, minus cos t का, sin t होता है, और 2 से, देखो, गुड़ा है, तो 2 से भाग, plus का c, अब t की value डालेंगे, यहां से, sin 2 t का मान क्या हो जाएगा, sin t इतना है, sin 2 t का मान निकलना है, 2 sin t into cos t होता है, sin 2 t, sin 2 t, cos की value, 2 sin t की value तो x है, cos की value क्या हो जाएगी, root का 1 minus sin square t, भाई, cos t को हम क्या लेख सकते हैं, root का 1 minus sin square t, sin square की value by cos t, यसी के equal था ना, तभी तो pencil हुआ, 1 minus sin square t, sin square t, यानिकि, x square, sin t की value कितनी, x का square, 1 minus x square root का, यह मान उठा करके डालेंगे, तो answer कितना आ जाएगा, इसका, x square by 2, cos inverse x, plus, अथा यहां से, x square by 2, cos inverse x, plus 1 by 4, bracket में, याद रखे, sin square t का जो फार्मूला होता है, कि 1 minus cos 2t, upon 2 होता है, और अगर जो cos square होता है, तो 1 plus cos 2t upon 2 होता है, बस यह चीज़िया आपर खे, t की value क्या था, t किसके equal है, sin inverse x, minus sin 2t की value, 2 sin t into cos t, 2 से 2 cancel out, 2 x root का 1 minus x square by 2, 2 से 2 हो जाएगा cancel, अब जो बचेगा वही क्या हो जाएगा इसका answer, है ना, यह answer हो जाएगा, अच्छा एक चीज़ है यहां पर, कि sin inverse x नहीं आ रहा, cos inverse x आ रहा है, ऐसा क्यों आया, इन्हों ने x, हमने x का मान, sin t मान, इन्हों ने x का मान, क्या मान, cos की, अगर आप मानेंगे, तो जो हमारा answer है, आएगा, भाही, दो से गुड़ा, दो से भाग, जो इनका answer है वही आ जाएगा, ठीक है, one minus cos square t, यह दोनों pencil out, यहां cos square t हो जाएगा, यानि कि, यह cos square t होगा, तो one plus cos 2t upon two, यहां plus हो जाएगा, ठीक है, और लेकिन dx की value minus में थी dt, देखो, dx की value minus में आ रहा है, तो यह minus का चेंड में यहां पहुच जाएगा, minus minus, plus minus का उड़ा minus, यह ही हो जाएगा, यहां पर one plus cos 2t होगा, one cut t हो जाएगा, और cos 2t का, यहां plus में होगा, sin 2t upon two हो जाएगा, यह formula यहीं पर जाएगा, sin 2t यह चीज़ वही रहेगा, बस t command, t command, t command cos 2 माने हैं, इधर आ जाएगा, यह cos inverse x हो जाएगा, और यहां पर minus का चेंड, इतना interchange होगा बस, और कुछ नहीं, बखी answer वही आएगा, आप यहां पर x command, cos t रखेंगे यहां से, तो यह मान जो answer दे रहे हैं, वही आ जाएगा, ठीक है, तो यह हम आप पर छोड़ रहे हैं, आपका लेजिएगा, अब यहां से देखें, करेंगे क्या, let करेंगे, sin x को t मानेंगे, a differentiation करेंगे, sin x का क्या होता है, cos x dx is equals to dt, sin 2 x का फार्मूला लगाएंगे, 2 sin x into cos x, होता है न, cos x dx की value क्या होगे, dt, ठीक, 2 बाहर ले लें, t की पावर, sin x को क्या माना गया है, t, n2, इस वाले sin x की जागे पर, और यह, cos x dx की जागे पर, dt, यह हो जाएगा हमारा second, और यह हो जाएगा first, पार्मूला लगाएंगे, by part, first into second का समा कलन, minus first का हो कलन, t का t, और यह हो जाएगा, 2 से अंदर multiply, 2t, e की पावर, t, minus 2, e की पावर, t का समा कलन, e की पावर, t होगा, plus c, 2, t की जागे पर क्या माना गया, sin x, e की पावर, sin x, अच्छा, एक चीज़ और है, यहाँ से e की पावर, x कामन ले लेगे, 2 e की पावर, t, 2 e की पावर, t, 2 e की पावर, t, और e की पावर, 2 तो कामन ले ही लिए गया, e की पावर, t है, t कामन, sin x, फिर यहाँ से क्या बचा, t मतलब sin x, और minus 1, ठीक, और फ्लक का 3, यह बन जाएगा इसका, आइसका, यहीं पर exercise की end होती है, next exercise में, next video में, आगे के exercise के solve करेंगे, वीडियो पसंद आया हो, तो उसे like जरूर के जाएगे, मिल देगे,